नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे। दोस्तों आज हम बात करेंगे सामाजिक न्याय मंत्रालय की सीधी भर्ती के बारे में। इस भर्ती का दोस्तों नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और इस भर्ती के लिए दोस्तों आप इंडिया के सभी राज्यों से अप्लाई कर पाएंगे। मेल तथा फीमेल दोनों दोस्तों इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों यदि आपका सपना है सामाजिक न्याय मंत्रालय में काम करने का और यदि आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल हैं तो दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही खास है। यदि दोस्तों आप दसवीं पास हैं या बारहवीं पास हैं या ग्रेजुएट हैं या आपके पास दोस्तों डिप्लोमा है तो आज की भर्ती के लिए आप अप्लाई कर पाएंगे। इसमें दोस्तों भर्ती होने जा रही है एलडीसी की तथा वेरियस अदर पोस्ट की और इसमें दोस्तों सैलरी भी आपको बहुत ही बढ़िया मिलेगी। आपको दोस्तों केंद्रीय सैलरी दी जाएगी। आपका पे स्केल होने वाला है दोस्तों उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेके एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये। इस भर्ती के लिए दोस्तों आप आज की डेट से अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि प्रत्येक सरकारी नौकरी की रियल व ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो तो दोस्तों जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों भर्ती की पूरी इन्फॉर्मेशन समझने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहेगा। इस वीडियो में दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप सारी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी कि आज की भर्ती में किस किस पोस्ट की भर्ती है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए और इस भर्ती का लोकेशन क्या है। दोस्तों ये सारी इन्फॉर्मेशन हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देंगे। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं आज की भर्ती से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो गाइज आगे बढ़ेंगे। जैसे बताया दोस्तों आज हम बात करेंगे सामाजिक न्याय मंत्रालय की भर्ती के बारे में, यानी कि दोस्तों आज की भर्ती है Ministry of Social Justice and Empowerment की। इस भर्ती के लिए दोस्तों आप इंडिया के सभी राज्यों से अप्लाई कर पाएंगे। मेल तथा फीमेल दोनों ही दोस्तों इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों आज की भर्ती में आयु सीमा की बात करें, एज लिमिट की बात करें तो इस भर्ती के लिए 18 साल से 25 साल, 18 साल से 30 साल, 40 साल तथा 45 साल तक एज वाले कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही साथ आपको कैटेगरीज वाइज आयु सीमा में छूट भी मिलेगी। ज़्यादा दोस्तों सैलरी की बात है तो सैलरी आपको बहुत ही बढ़िया मिलने वाली है। आपको केंद्रीय सैलरी मिलेगी। सेवन सेंट्रल पे कमीशन के हिसाब से आपका दोस्तों पे स्केल होगा उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेके एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये। जहाँ तक दोस्तों फीस की बात है तो इसमें कैटेगरीज वाइज फीस है दो सौ पचास रुपये से लेके पाँच सौ रुपये फीस का भुगतान आपको ऑनलाइन मोड से करना है। जहाँ तक दोस्तों डेट्स की बात है तो इस भर्ती के लिए आज की डेट से यानी कि चौदह जनवरी से आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे और इसकी दोस्तों लास्ट डेट है, क्लोजिंग डेट है तीन फरवरी दो हज़ार तेईस, यानी कि एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में यानी कि Rojgar समाचार में प्रकाशित होने के इक्कीस दिन के अंदर दोस्तों आपको इस भर्ती के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। और जहाँ तक इस भर्ती में सिलेक्शन प्रोसेस की बात है तो इस भर्ती में आपका एग्जाम तथा स्किल टेस्ट के बेसिस पे सिलेक्शन किया जाएगा दोस्तों पोस्ट वाइज, ठीक है।
दोस्तों, जहाँ तक इस भर्ती में अप्लाई मोड की बात है तो इस भर्ती के लिए आपको ऑफलाइन अप्लाई करना है। एप्लीकेशन फॉर्म भर के दोस्तों आपको अप्लाई करना है, लेकिन नोटिफिकेशन में मेंशन नहीं कर रखा कि आपने बाई पोस्ट अप्लाई करना है, रजिस्टर्ड पोस्ट से करना है या स्पीड पोस्ट से करना है। फीस का भुगतान तो आपको दोस्तों ऑनलाइन मोड से करना है। जब भी आप अप्लाई करेंगे तो फॉर्म के साथ अपनी फ़ीस की रिसीट ज़रूर इनक्लोज़ कर दीजिएगा, ठीक है। और मेंशन तो नहीं कर रखा है कि आपको by which mode you have to apply for this recruitment, लेकिन आप स्पीड पोस्ट से या रजिस्टर्ड पोस्ट से अप्लाई कीजिएगा, ठीक है दोस्तों। जहाँ तक दोस्तों पोस्ट की बात है, वैकेंसीज की बात है, तो इसमें दोस्तों भर्ती होने जा रही है लोअर डिवीजन क्लर्क की, यानी कि एलडीसी की, अकाउंट्स ऑफिसर की, हिंदी ट्रांसलेटर की, जूनियर इंजीनियर सिविल की, लेडी नर्स की तथा लेडी मेडिकल ऑफिसर की। आइए दोस्तों बात कर लेते हैं पोस्ट वाइज क्वालिफिकेशन के बारे में। इसका डिटेल मैं आपको नोटिफिकेशन से बताऊंगा। तो दोस्तों पहली वैकेंसी है लेडी, लेडी मेडिकल ऑफिसर की और इस पोस्ट के लिए एमबीबीएस की क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, तीन साल का इसमें एक्सपीरियंस भी मांगा गया है, ठीक है दोस्तों। दूसरी पोस्ट का नाम है अकाउंट्स ऑफिसर। इस पोस्ट के लिए कैंडिडेट ग्रेजुएट होना चाहिए, बीकॉम पास होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। और तीसरी पोस्ट है दोस्तों जूनियर इंजीनियर सिविल की। इस पोस्ट के लिए आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग में तथा तीन साल का इसमें एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। पोस्ट नंबर चार है दोस्तों हिंदी ट्रांसलेटर की। इस पोस्ट के लिए मास्टर डिग्री होनी चाहिए दोस्तों आपके पास रिलेवेंट डिसिप्लिन में, ठीक है। इसका डिटेल आप यहाँ से पढ़ लीजिएगा। और पाँचवें नंबर की पोस्ट है लेडी नर्स की। इस पोस्ट के लिए कैंडिडेट दसवीं पास होना चाहिए, साथ ही साथ आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए दोस्तों नर्सिंग मिडवाइफ का या डिप्लोमा होना चाहिए नर्सिंग का, ठीक है दोस्तों। और छठवें नंबर की पोस्ट है एलडीसी की, यानी कि लो डिवीजन क्लर्क की। इस पोस्ट के लिए कैंडिडेट बारहवीं पास होना चाहिए या आपके पास इसके बराबर की क्वालिफिकेशन है तो भी आप एलडीसी की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस पोस्ट के लिए दोस्तों आपको टाइपिंग आनी चाहिए हिंदी की या इंग्लिश की। इंग्लिश में टाइपिंग होनी चाहिए पैंतीस वर्ड या हिंदी में होनी चाहिए तीस वर्ड कंप्यूटर पे, ठीक है। तो दोस्तों ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको नोटिफिकेशन से मिलेगी। अब बात करेंगे आज की भर्ती के लोकेशन के बारे में। तो दोस्तों आज की भर्ती का लोकेशन है देहरादून और ये भर्ती है दोस्तों department of empowerment of persons with disabilities, ठीक है दोस्तों। इस भर्ती के लिए आप इंडिया के सभी राज्यों से दोस्तों अप्लाई कर पाएंगे। तो गाइज ये था इस भर्ती का सौ डिटेल। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों यदि आप दूसरों का भला चाहते हैं तो इस वीडियो को अपने दोस्तों और जानकारों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thank you so much.